सुल्तानपुर से इस वक्त की बड़ी खबर करउंदी गाउं के पास पल्टे श्रदालूं से भरी बस दो श्रदालू एक गंभी रूप से गायल वारानसी से कासी विस्वनात का दर्शन कर वापस जा रहे थे आयुद्यादाम सुल्तानपुर से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां करउंदी गाउं के पास श्रदालूं से भरी एक बस सड़क पर गड़ा होने की वज़ा से अनियंत्री थोकर पलड गई बस में तिलंगाना हैदराबाद के 38 श्रदालू सवार थे जो राम लला का दर्शन करने के लिए दो दिन पहले ही अयुद्यादाम आये थे अयुद्यादाम दर्शन करने के बाद श्रदालूं ने प्राइवेट बस बुक कर कासी विश्वनात वाराण सी दर्शन करने गए थे जहां से वापसी आते समय उनके साथ ये घटना हो गई टाटियन अगर पुल छतिगरस्थ होने की वज़ा से बस्चालक लमुव से कूरे भार होकर बस लेकर निकल ला था मोदिगरपूर थाना छेत्र के करौंदी गाउं के पास बस सड़क पर खड़े होने के वज़ा से अनियंत्रित होकर खाई में पलड़ गई जिसमें कई लोगों की मामूली चोटे आई और दो लोग गंभी रूप से घायल हो गए घायलों को इलाज के लिए समुदाइक स्वास्केंद मोदिगरपूर पहुचाया गया सुल्तानपूर से एक खबर अमारे समवादाता नफिस खान ने कवर की है सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें